हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Teetli foods में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ paneer kheer. kheer तो आप बहुत तरह के खाए होंगे, पर paneer का kheer बहुत ही टेस्टी होता है और इसे बनाना बहुत ही आसान होता है और ये फटाफट से बनके भी तैयार हो जाती है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और साथ में बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना। तो चलिए दोस्तों, paneer kheer बनाना शुरू करते हैं। पहले यहाँ पर एक कढ़ाई ले लेते हैं, उसमें हम एक लीटर काउ मिल्क ऐड करेंगे। दूध को उबाल आने तक वेट करेंगे। उस बीच में चलिए paneer को ग्रेट कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर 400 ग्राम paneer लिया है। अब paneer को हम यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़े में काट देंगे। फिर paneer को ग्रेट कर लेते हैं। ये देखिए, आपको ऐसे करना है। आप paneer को हाथ में ले लेना और ऐसे मसल देना। ऐसे ही सारे paneer को हमें मसल देना है। ये देखिए, दूध में उबाल आ गया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर हमने आधा कप चीनी ऐड किया। आप चाहे तो आपके स्वाद के अनुसार शुगर को कम और ज़्यादा कर सकते हो। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। यहाँ पर हमने अमूल का कंडेंस मिल्क लिया है। आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हो, ये ऑप्शनल है, पर कंडेंस मिल्क डालने से kheer का जो टेस्ट होता है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। यहाँ पर हमने दो चम्मच कंडेंस मिल्क यूज़ किया है। इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। यहाँ पर गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है और इसको ऐसे ही चलाते रहना है। तीन से चार मिनट चलाने के बाद इसमें हम थोड़ा सा केसर ऐड करेंगे। दोस्तों, केसर भी ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हो। इसके बाद हम क्या करेंगे, हमने जो paneer को क्रश करके रखा था अब यहाँ पर ऐड कर देंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। दोस्तों, paneer का kheer बहुत ही टेस्टी बनता है। आप ज़रूर इसको घर में एक बार ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना आपका kheer कैसे बना था। इसको हमें तीन से चार मिनट तक ऐसे ही चलाते रहना है। चलिए उस बीच में थोड़ा सा ड्राई फ्रूट ले लेते हैं। हमने यहाँ पर थोड़ा सा बादाम लिया है, काजू लिया है, किशमिश लिया है, पास्ता लिया है। फिर हमने सारे ड्राई फ्रूट्स को चॉप्ड कर दिया है। अब kheer में उबाल आ गया है। चलिए अभी इस स्टेज में हम ऐड करेंगे सारे ड्राई फ्रूट्स को। हमने यहाँ पर जितने भी ड्राई फ्रूट्स मेरे पास था वो सारे को ऐड कर दिया है यहाँ पर। फिर हम क्या करेंगे, तीन से चार इलायची ले लेते हैं। इलायची को हम थोड़ा सा क्रश कर देंगे। अब kheer में ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। इलायची डालने से kheer का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। यहाँ पर हमारा kheer बनके रेडी है। आप लोग देख सकते हो, लग रहा है ना टेम्पटिंग।
kheer को चलिए गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। आप चाहे तो kheer को ठंडा करके भी खा सकते हो, क्योंकि kheer जितना ठंडा होता है उसका टेस्ट उतना बढ़ जाता है और कलर भी शानदार आता है। और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद उसका थिकनेस थोड़ा सा बढ़ जाता है और खाने में भी और टेस्टी लगता है। और यहाँ पर हमने थोड़ा सा पिस्ता से सजा दिया है। लग रहा है ना टेम्पटिंग। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करना मत भूलिए। ऐसे ही नया नया रेसिपी लेके आऊँगी। फिर मिलते हैं एक नया रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।